अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक है हमारा परम्यूटेशन, लेकिन उससे पहले हम Bijective mapping को देखेंगे। आ मैपिंग, कोई भी mapping which is one one and onto, कोई भी मैपिंग हमारे पास हो वन वन भी हो और ऑन टू भी हो तो हम उस मैपिंग कहेंगे ये Bijective mapping है। वन वन जो होता है उसमें होता है एक एलिमेंट है, वो अगर हम एक इनपुट दे रहे हैं तो हमें आउटपुट भी एक मिले, यानी कि यहाँ से एक एलिमेंट दूसरे के एक ही एलिमेंट को मिले। जिस तरह यहाँ पे देखें, ये यहाँ पे एक एलिमेंट, यहाँ पे दो एलिमेंट हो जाके सिर्फ एक को ही मिल रहे हैं, मतलब हम दो इनपुट कर रहे हैं और आउटपुट हमें सेम ही मिल रही है दोनों पे, इनकी एक ही आउटपुट मिल रही है, तो ये वन वन नहीं होगा। ठीक है, वन वन वो होगा जिसकी एक एक इनपुट करने से एक ही आउटपुट मिले। ठीक हो गया, दो इनपुट करने से एक आउटपुट ना मिले, मतलब आउटपुट सेम ना मिले। उसके बाद आता है ऑन टू। ऑन टू में होता है कि हमारा जो डोमेन को डोमेन होती है और रेंज होती है वो हमारी सेम होनी चाहिए, मतलब इस सेट के सेकंड सेट के तमाम के तमाम एलिमेंट जो है वो बिजी होने चाहिए, मतलब इसके तमाम एलिमेंट के साथ रिलेट हो रहे होने चाहिए। जिस तरह इसमें देखें ए वन के साथ, बी टू के साथ, सी थ्री के साथ रिलेट हो रहा है, लेकिन ये जो फोर है, फोर वो किसी भी यहाँ पे एलिमेंट नहीं है जिसके साथ फोर में मिल रहा हो, मतलब ये जो है ये बिजी एलिमेंट में शामिल है, मतलब इसकी जो को डोमेन है वो हमारे पास क्या आ रही है, वन टू थ्री फोर है, लेकिन रेंज हमारे पास वन टू थ्री आ रही है। को डोमेन और रेंज सेम नहीं हो रही, तो इसे ऑन टू नहीं कहेंगे। ऑन टू में क्या होगा, जिस तरह इसमें तमाम एलिमेंट्स बिजी है इस सेट के, तो ये हमारा ऑन टू हो जाएगा, लेकिन इसमें एक एलिमेंट है जो बिजी नहीं है तो ये ऑन टू नहीं होगा। तो ये जो हमारा है मैपिंग है, ये हमारी ऑन टू भी हो रही है कि मतलब इसके तमाम के तमाम जो एलिमेंट है को डोमेन के वो सारे के सारे रेंज की इक्वल आ रहे हैं, मतलब रिलेट हो रहे हैं, सारे के सारे बिजी एलिमेंट्स आ रहे हैं, और साथ में इसका एक एलिमेंट एक ही एलिमेंट के साथ मिल रहा है, एक इनपुट करने से एक ही आउटपुट मिल रही है, तो ये जो मैपिंग है हमारी Bijective mapping बनी है, क्योंकि ये वन और ऑन टू दोनों मैपिंग है। अब हम करते हैं परम्यूटेशन। पहले हम देखते हैं परम्यूटेशन की डेफिनेशन। इसमें let X be a non empty set, पहले हमारे पास एक नॉन एम्प्टी सेट एक्स होगा and a bijective mapping. Bijective mapping मतलब वन वन भी हो ऑन टू भी हो, जो हमने अभी पढ़ी है। Bijective mapping, ये जो एफ है इसमें Bijective mapping अप्लाई हो रही हो, ये bijective mapping is called permutation, तो वो परम्यूटेशन कहलाएगी। यानी कोई भी मैपिंग अगर एक्स टू एक्स हम ले रहे हैं, मतलब सेम सेट पे ले रहे हैं एक्स टू एक्स, वो मैपिंग अगर Bijective mapping होगी तो जो परम्यूटेशन हमारे पास बनेगी वो परम्यूटेशन सॉरी जो हमारे पास बनेगी उसे हम कहेंगे परम्यूटेशन है। वो set of all permutation of X, X के जितने भी परम्यूटेशन सेट बनते हैं इस डिनोटेड बाय एक्स के जितने भी परम्यूटेशन बनते हैं एक ही सेट में जब हम कलेक्ट करते हैं, एक ही सेट में इकट्ठा कर लेते हैं तो उस सेट को हम कैपिटल एस और उसके सबस्क्रिप्ट में एक्स लिख लेते हैं, कैपिटल एस के सबस्क्रिप्ट में एक्स लिख लेते हैं। और उस जो if X if if X consists n elements then it is written as S की पावर एन।
Order of S n equal n का फैक्टोरियल। मतलब वो इसमें कह रहे हैं कि हमारे पास कोई भी मैपिंग हो, कोई भी हमारे पास एक नॉन एम्प्टी सेट एक्स हो और उस पर जब हम मैपिंग अप्लाई करें एक्स टू एक्स तो वो बाइजेक्टिव हो तो हम उसे परम्यूटेशन कहते हैं। और वो परम्यूटेशन का जिस पर सारी उस सेट की जितनी परम्यूटेशन होती हैं उनको एक सेट में इकट्ठा कर लिया जाए और उस सेट को हम कैपिटल एस और इसके सबस्क्रिप्ट में वो एक्स लिख लेते हैं, इस तरह से इसे डिनोट करवाते हैं। और अगर उस सेट में फॉर एग्जांपल जिस सेट एक्स पे परम्यूटेशन हम बनाने लगे, अगर एक्स में हमारे पास फाइव एलिमेंट्स हैं तो उसका ऑर्डर कितना हमारे पास परम्यूटेशन वाले सेट जो बनेगा एक्स की पावर सॉरी एस एक्स, उसके जो एलिमेंट्स होंगे कितने होंगे, उसका ऑर्डर कितना होगा, यानी कि जितने उसमें एलिमेंट होंगे एक्स में उसका हम फैक्टोरियल ले लें तो उसका ऑर्डर आ जाता होता है। अब इसके हम एग्जाम्पल करते हैं। एग्जाम्पल में हमने सेट एक्स ले लिया वन टू थ्री, इसमें तीन एलिमेंट्स हैं और जब इसके इस पे जो हमारी परम्यूटेशन वाला एक सेट बनेगी जिसमें तमाम परम्यूटेशन होगी एस एक्स, उसका ऑर्डर क्या होगा हमारा, इसमें जितने एलिमेंट्स हैं उसका फैक्टोरियल ले लें, हमारे पास क्या आ रहा है सिक्स, तो इसका ऑर्डर क्या हमारे पास आएगा सिक्स, मतलब इसमें जो परम्यूटेशन बनेंगे वो सिक्स परम्यूटेशन बनेगी। इसमें वन टू थ्री एलिमेंट्स है और परम्यूटेशन जब हमने करनी है वो बाइजेक्टिव होनी चाहिए और परम्यूटेशन जो हमारी बनेगी वो बाइजेक्टिव और वो एक्स से एक्स की तरफ हो। यहाँ पे हम बनाते हैं, इसके सिक्स बनने चाहिए थे इसलिए मैंने सिक्स बना लिए पहले से। इनमें one two three one two three same वही एलिमेंट्स आएंगे, one two three one two three दोनों तरफ, क्योंकि हमारी एक्स टू एक्स हो रही है मैपिंग। इसे वन वन और ऑन टू भी करना है, मतलब इसके सेकंड वाले के तमाम के तमाम एलिमेंट बिजी हों और यहाँ से ये एक ही एलिमेंट के साथ मैपिंग हो रही हो, वन वन करस्पॉन्डेंस भी उसे कह सकते हैं हम। पहले तो वन को वन के साथ, टू को टू के साथ, थ्री को थ्री के साथ हमने मैप कर लिया है, तो हमारे पास ये बन गई है वो आइडेंटिटी मैपिंग। और इसे हम कैसे लिखते हैं, वन टू थ्री ऊपर लिखे वो एलिमेंट्स जिनके नीचे हमारे वन पुट करने से वन आ रहा है तो वन के नीचे वन लिखा, टू पुट करने से टू आ रहा है तो टू के नीचे टू लिख दिया, थ्री पुट करने से थ्री आ रहा है तो थ्री के नीचे हमने थ्री लिख दिया, इसे आइडेंटिटी भी कहते हैं। उसके बाद एफ वन का नाम दे दिया हमने मैपिंग को और उसमें हमारा वन टू से मैप हो रहा है और टू वन से मैप हो रहा है, मतलब थ्री यहाँ पे हमने फिक्स कर लिया हुआ है, वन को टू से और टू को वन से मैप करवा दी। इसको कैसे लिखेंगे, हमने ऊपर वन टू थ्री लिखा, वन पुट करने से टू मिल रहा है तो हमने वन के नीचे टू लिख लिया, टू पुट करने से वन मिल रहा है तो टू के नीचे वन लिख लिया, थ्री हमारा फिक्स था तो थ्री हमारे पे भी हमने फिक्स रख लिया है। अब यहाँ पे देखें हमने टू को फिक्स कर लिया, वन थ्री से मिल रहा है और थ्री वन से मिल रहा है, तो इसे हम कैसे लिखेंगे, वन टू थ्री लिख लिया, वन पुट करते हैं तो इनपुट हमें सॉरी वन इन करते हैं तो हमें आउटपुट क्या मिल रही है थ्री, तो हमने वन के नीचे थ्री लिख लिया। हमने टू हमारा जो फिक्स था यहाँ पे हमने भी टू फिक्स कर लिया। फिर यहाँ पे थ्री पुट करने से वन मिल रहा है तो हमने थ्री के नीचे वन लिख लिया। अब नीचे ये नेक्स्ट देखें, हमने यहाँ पे वन फिक्स कर लिया, यहाँ पे थ्री फिक्स किया था, यहाँ पे टू फिक्स किया था, यहाँ पे हम वन को फिक्स कर रहे हैं। तो यहाँ पे इसकी मैपिंग में भी यहाँ पे भी हमने परम्यूटेशन के वाले में यहाँ पे हम वन को फिक्स कर लिया। अब टू पुट कर रहे हैं थ्री मिल रहा है, थ्री पुट कर रहे हैं टू मिल रहा है, टू के नीचे थ्री लिख दिया, थ्री के नीचे टू लिख दिया हुआ, ठीक हो गया। उसके बाद यहाँ पे ये देखिए हमने वन को टू के साथ करवा दिया, टू को थ्री के साथ करवा दिया और वन को थ्री के साथ करें। मतलब वन पुट किया है तो हमें टू मिल रहा है तो वन के नीचे टू लिख दिया है। टू पुट करने से हमें थ्री मिल रहा है तो टू के नीचे थ्री लिख दिया है। थ्री पुट करने से हमें वन लिख मिल रहा है तो थ्री के नीचे हमने वन लिख दिया है। अब आगे नेक्स्ट देखें, इसमें हमने वन को थ्री के साथ, वन टू को वन के साथ, थ्री को टू के साथ कर दिया। मतलब वन पुट करेंगे तो हमें थ्री मिलेगा, टू पुट करेंगे हमें वन मिलेगा, सॉरी टू पुट करेंगे तो वन मिलेगा, यहाँ पे ये वन था, और थ्री पुट करेंगे तो हमें टू मिल रहा है, यहाँ पे टू आएगा। हमने वन पुट किया हमें थ्री मिला, हमने टू पुट किया हमें वन मिल गया, हमने थ्री पुट किया हमें टू मिल गया, तो थ्री के नीचे टू लिख दिया। ठीक हो गया, ये हमारी परम्यूटेशन हो गई है। आगे देखते हैं हम परम्यूटेशन कुछ टाइप्स कर लेते हैं। आइडेंटिटी परम्यूटेशन, आइडेंटिटी परम्यूटेशन कैसी होती है? Let X be a non empty set, X हमारे पास नॉन एम्प्टी सेट होगा। आप permutation identity permutation को हम आई से ही डिनोट करवा रहे हैं। X to X is said to be identity permutation on X if I into X equal X, मतलब हम जो इनपुट करें आउटपुट भी हमें वो मिले तो हम उसे आइडेंटिटी परम्यूटेशन कहते हैं। जिस तरह ये देखें हमने उसमें किया था परम्यूटेशन वाले में, हमने वन पुट किया था वन मिल रही थी आउटपुट, हमने टू पुट किया, टू इन किया तो हमें आउट में टू मिल गई, इनपुट थ्री दी तो हमें आउटपुट थ्री मिल गई। मतलब जो पुट करें तो वही आंसर मिला तो उसे आइडेंटिटी कहते हैं। यहाँ पे भी देखिए अगर एक्स पुट करें तो आंसर में भी एक्स मिलना चाहिए। देखिए वन पुट किया हमें वन मिला, टू पुट किया हमें टू मिला, थ्री पुट किया हमें थ्री मिल गया। यहीं पे वैसे भी हमने लिख दिया, इसे हम कहेंगे आइडेंटिटी परम्यूटेशन। उसके बाद हमारे पास आता है inverse permutation. Inverse permutation, inverse मतलब उलट। Let X be a non empty set, X जो हमारे पास नॉन एम्प्टी सेट है, and F X to X हमारे पास एक परम्यूटेशन है, be a permutation on X, X पे ये परम्यूटेशन हमारी बन गई सच डैट वो किस तरह की, अगर हम एक्स पुट कर रहे हैं हमें वाई मिल रहा है और दोनों एलिमेंट जाहिर सी बात एक्स के होंगे क्योंकि दोनों हमारी एक्स से एक्स की तरफ मैपिंग हो रही है। हमने अगर एफ ऑफ एक्स एक्स हमने पुट किया तो हमें वाई मिल रहा है, तो अगर हम इसका inverse करें then the inverse permutation, मतलब इसके ऊपर inverse का साइन आ गया। अब ये यहाँ से पहले यहाँ से इस तरह की थी, अब यहाँ से इस तरफ जाएगी, inverse होगी। ऑफ एफ इस डिफाइन है, तो उसे हम कैसे डिफाइन करेंगे, F inverse Y into X, मतलब अगर हमने एक्स पुट किया है तो वाई मिला है, और अगर हम वाई पुट करें और एक्स मिले तो उसे हम inverse परम्यूटेशन कहते हैं। देखिए वाई पुट कर एक्स पुट किया तो हमें वाई मिला, और जब हमने वाई पुट किया तो हमें एक्स मिल गया। तो इस तरह की परम्यूटेशन को हम inverse परम्यूटेशन कहते हैं। इसके नीचे एग्जाम्पल भी एक देख लेते हैं। देखिए हमने वन पुट किया हमें फाइव मिल रहा है, वन के नीचे फाइव लिख दिया। टू पुट किया हमें फोर मिल रहा है, टू के नीचे फोर लिख दिया। थ्री पुट किया हमें वन मिल रहा है, थ्री के नीचे वन लिख दिया। फोर पुट किया हमें टू मिल रहा है, फोर के नीचे मैंने टू लिख दिया। फाइव पुट करने से हमें थ्री मिल रहा है तो मैंने फाइव के नीचे थ्री लिखा, थ्री लिख दिया। inverse परम्यूटेशन कैसे होगी कि हम जब इसे इस तरफ किया, जब हम इसे इससे इस तरफ लेके जाएंगे हमें वही मिलेंगे। मतलब अगर वन पुट करें हमें थ्री मिले, टू पुट करें हमें फोर मिले, थ्री पुट करें हमें फाइव मिले, फोर पुट करें तो हमें टू मिले, फाइव पुट करें तो हमें वन मिले। ये देखिए अब यहाँ पे इसकी inverse परम्यूटेशन वन पुट किया थ्री मिल रहा है, वन पुट करने से हमें थ्री मिलेगा, inverse जब करेंगे टू पुट करने से फोर मिल रहा है, ये देखिए टू पुट किया फोर मिल रहा है, थ्री से हमें फाइव मिलेगा, फोर से हमें टू मिलेगा, फाइव से हमें वन मिल रहा है, तो इसे हम inverse परम्यूटेशन कहते हैं। अब इसे इसका लिखने से जब लिखते हैं इसका आसान तरीका हमारे पास क्या है, हमने जो लिखा है वन टू थ्री फोर, ये हमारे पास परम्यूटेशन दे दी गई है। अगर कहें कि इसका inverse फाइंड करें तो कैसे हम inverse फाइंड करेंगे, इसका सिंपल और आसान सा जो मेथड है वो ये है, पहले हम नीचे वाली जो लाइन है इसे लिख लेंगे फाइव फोर वन टू थ्री। अब ऊपर वाली लाइन इसी तरह लिख लेंगे वन टू थ्री फोर फाइव। अब हम इसे अरेंज कर देंगे, पहले ये वन लिखा हुआ है तो ये वाला कॉलम लिख लेंगे वन थ्री, उसके बाद टू ये वाला लिख लेंगे टू फोर, उसके बाद थ्री वाला चाहिए थ्री फाइव, उसके बाद फोर वाला चाहिए फोर, उसके नीचे टू आ गया, उसके बाद फाइव वाला चाहिए फाइव, उसके नीचे वन आ गया। तब ये देखिए हमारे पास सेम वही बनी है, वन के नीचे थ्री, वन के नीचे थ्री आ रहा है, टू के नीचे फोर, टू के नीचे फोर, थ्री के नीचे फाइव है, यहाँ भी थ्री के नीचे फाइव है, फोर के नीचे टू है, यहाँ भी फोर के नीचे टू है, यहाँ फाइव के नीचे वन है, यहाँ भी फाइव के नीचे वन है। inverse परम्यूटेशन जो है हम इजीली जो फाइंड करने का तरीका है वो ये है, इस तरह से फाइंड कर सकते हैं। नहीं तो आप लोग इस तरह मैपिंग बना लें, वन इस जिस तरह ये लिखे है वन फाइव से मैप करा, वन को फाइव से इस तरह मैप करवा के बाद में फिर उलट कर लें, वन टू थ्री ऊपर लिख के अब ये जिसको मैप कर रही है जिसकी तरफ आ रही है वो वो लिखते हैं, ठीक है, इसकी inverse परम्यूटेशन हो जाएगी। अब नेक्स्ट हम देखते हैं हमारे पास है cyclic permutation. Cyclic permutation let S be हमारे बी अ फाइनाइट सेट, हमारे पास एस एक फाइनाइट सेट है। A permutation on S is called cyclic if there exist x one x two so on x n belongs to, अगर एस के जो एलिमेंट्स हमें दे दिए गए हैं, कहते कोई भी नॉन हमारे पास फाइनाइट सेट एक्स है और एक परम्यूटेशन एस पे जो बनेगी वो cyclic रहेगी अगर ये जो हमारे एस के एलिमेंट है वो कुछ इस तरह से हो, अगर हमने एफ ऑफ एक्स अगर हमने वन पुट किया हमें टू मिले, टू पुट करने यानी कि पहला एलिमेंट पुट कर रहा है, फॉर एग्जाम्पल इसे वन टू कह लें कि one two three four five six on है, अगर हमने वन पुट किया हमें टू मिले, टू पुट किया थ्री मिले, फोर पुट किया फाइव मिले, फिर लास्ट वाला जो एलिमेंट फॉर एग्जाम्पल एन है तो एन पुट किया तो हमें फिर से वन मिल जाए, मतलब साइकिल की तरह वो cyclic मतलब सर्कल साइकिल की तरह वो करे पर हमारे पास, तो हम इसे कहेंगे कि वो cyclic परम्यूटेशन है। जिस तरह देखें F of x one put किया टू मिल गया, टू एक्स टू पुट किया एक्स थ्री मिल गया, एक्स एन पुट किया सो इस तरह चलता गया, एक्स एन पुट किया और लास्ट में एक्स वन पीछे वाला ही हमें मिल गया, तो इसे हम cyclic परम्यूटेशन कहते हैं। इस डेफिनेट एग्जाम्पल से भी हम देख लेंगे। And all other elements remaining fixed under F, और मतलब इसमें कोई और इसके अलावा जो परम्यूटेशन के अंदर cyclic परम्यूटेशन मतलब cyclic में नहीं आ रहे, उसके अलावा जो बाकी एलिमेंट्स हैं वो सारे के सारे फिक्स होने चाहिए अंडर एफ, एफ के अंडर, जिस तरह f of x equal x fix मतलब आइडेंटिटी की तरह जिस तरह हो। ये देखिए एग्जाम्पल वन, ये हमने एक परम्यूटेशन बना ली, वन के बाद सेवन, सेवन के बाद फाइव, वन यानी कि वन पुट किया सेवन आ गया, सेवन पुट किया फाइव आ गया, फाइव पुट किया वन आ गया, वन पुट यहाँ पे सेम हो गया, साइकिल एक कंप्लीट हो गया। वन के बाद सेवन, तो हमने सेवन लिख दिया, सेवन के बाद फाइव आ रहा है, फाइव लिख दिया, फाइव के बाद फिर वन आ रहा है तो हमने छोड़ दिया क्योंकि दो दफ़ा नहीं लिखना ना, यहाँ तक हो गया। अब उसके बाद टू पुट करने से सिक्स आ रहा है, टू और सिक्स लिख दिया, फिर सिक्स पुट करने से थ्री आ रहा है और फिर थ्री पुट करने से दोबारा फिर टू आ रहा है, तो एक साइकिल और कंप्लीट हो गया। अब उसके बाद बाकी बच गया ये ये जो ये बाकी एक रह गया इसे फिक्स होना चाहिए, जिस तरह उन्होंने पूछा कहा था and all other element remain fix, बाकी जो एलिमेंट है वो फिक्स होने चाहिए, तो बाकी हमारे पास एक ही बच जाता है वो फिक्स है। यहाँ पे कितनी पर बन गए cyclic, दो cyclic बन गए हमारे पास। इस तरह की cyclic परम्यूटेशन को हम कहते हैं cyclic परम्यूटेशन, मतलब वन पुट करने से सेवन आ रहा है, अब देखो सेवन पुट करने से फाइव आ रहा है, अब फाइव पुट करने से वन आ रहा है, एक साइकिल कंप्लीट हो गया। देखिए वन जहाँ से स्टार्ट किया था वन पे आ गए। अब टू से स्टार्ट कर रहे हैं हम, टू पुट करने से हमें सिक्स मिल रहा है, अब सिक्स पुट करने से हमें थ्री मिल रहा है, तो थ्री पुट करने से हमें फिर से टू मिल रहा है। यहाँ पे भी एक साइकिल कंप्लीट हो गया, बाकी जो बच गया वो फिक्स है, तो हम इस परम्यूटेशन को cyclic परम्यूटेशन कहेंगे। अब आगे हमारे पास आती है ट्रांसपोजिशन। इसमें क्या है, आप परम्यूटेशन, कोई भी permutation whose length is two is called is called, दो दफा कॉल्ड आ गया, two is two is called transpose, मतलब उसकी लेंथ जो है वो परम्यूटेशन अगर टू होगी तो हम उसे ट्रांसपोज कहेंगे। मतलब कैसे, ये चीज़ है, इसकी लेंथ वन टू थ्री है, लेंथ अगर टू होगी तो हम उसे कहेंगे ट्रांसपोजिशन। इसकी भी लेंथ देखें टू है, इसकी भी लेंथ टू है, तो ये ट्रांसपोजिशन है। इसकी लेंथ थ्री है, इसकी भी लेंथ थ्री है, ये ट्रांसपोजिशन नहीं है, इसे हम कहेंगे। ठीक हो गया। आगे आती है even permutation. Even permutation क्या होती है, a permutation which can be written in product of even numbers of transposition is called even number of permutation. मतलब ऐसी permutation which can be written जो लिखी जाए प्रोडक्ट, मतलब कोई भी दो ट्रांसपोज के प्रोडक्ट की फॉर्म में, तो हम उस even number sorry even number के प्रोडक्ट की ट्रांसपोज की फॉर्म में, तो हम उसे कहेंगे कि वो परम्यूटेशन जो है हमारे पास even है। जिस तरह ये देखिए ये हमारे पास ट्रांसपोजिशन है, किसी दो transpose even number of transposition के फॉर्म प्रोडक्ट की फॉर्म में लिखी जाए तो हम उसे कहेंगे कि even ट्रांस परम्यूटेशन है। जैसे ये देखें वन टू वन थ्री, इसकी लेंथ टू है, इसकी भी लेंथ टू है, ये ये भी ट्रांसपोजिशन है, ये भी ट्रांसपोजिशन है, दोनों को दोनों आपस में क्या हो रहे हैं, प्रोडक्ट हो रहे हैं, मतलब मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो ये कितने हैं, even नंबर है, एक ये है एक ये है, even नंबर है, तो हम इस ट्रांसपोजिशन को कहेंगे even पर, इस परम्यूटेशन कहेंगे even परम्यूटेशन है। जिस तरह अगर हमारे पास आ जाता है one three one two one five one six, कोई इस तरह के आ गए हैं, ये देखिए वन टू थ्री फोर, ये हमारे पास फोर नंबर की ट्रांसपोजिशन आ गई है, ट्रांसपोजिशन फोर बन गई है, तो इसे भी even परम्यूटेशन कहेंगे क्योंकि फोर जो है वो even नंबर है। उसके बाद आती है हमारे पास odd परम्यूटेशन, ऑड भी सेम ऐसी ही है। A permutation which can be written in product of even नहीं odd, sorry Odd number of transposition is called odd number of permutation. मतलब जो और even नंबर वाली परम्यूटेशन जो थी वो even नंबर ऑफ transposition के प्रोडक्ट में लिखी जाती थी, odd वाली जो होगी वो odd नंबर ऑफ transposition के प्रोडक्ट में लिखी जाएगी। जैसे ये देख लें नीचे ये हमारे पास एक, ये देखें ये भी एक ट्रांसपोजिशन, ये भी एक ट्रांसपोजिशन, ये भी एक ट्रांसपोजिशन, क्योंकि इन तीनों की लेंथ जो है हमारे पास टू है। अब ये कितने हैं, one two three, three transposition के प्रोडक्ट में लिखी हुई और थ्री हमारा ऑड नंबर है, तो हम इसे कहेंगे कि ये ऑड ट्रांसपोजिशन है। अगर ये सिर्फ दो के में लिखी जाती है हम कहते हैं ये even है, या अगर इसके साथ एक और आ जाता हम फिर भी कहते हैं even है। मतलब वो even नंबर होना चाहिए, यानी कि जितने वो हमारे पास ये प्रोडक्ट बन रहे हैं वो उनकी त-, उनको अगर काउंट करें तो even नंबर आना चाहिए। जिस तरह इन्हें काउंट किया तो वन टू थ्री और ऑड नंबर आ रहा है तो और ट्रांसपोजिशन परम्यूटेशन होगी। अगर हमारा ऑड नंबर आ, even नंबर आ रहा है तो even नंबर ऑफ transposition होती।